जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का gskipathshala में। दोस्तों UPPSC I RO_ARO exam जो है वो नज़दीक आ रहा है, ठीक है। आप लोग तैयारी अच्छे से करते रहिए, चीज़ों को रिवाइज़ करते रहिए, मॉक टेस्ट लगाते रहिए और जो इस तरीके की जो सीरीज है उसको ज़रूर फॉलो कीजिए, ठीक है। ये आपका रिवीजन में बहुत महत्वपूर्ण रोल निभाता है, ठीक है। बहुत कम समय में आपको इसकी, आप चीज़ों को रिवाइज़ कर लेंगे। तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, ठीक है। इसकी पीडीएफ मैं एक कंसोलिडेट उसमें बना के, ठीक है, एक, एक साथ करके आपको भेज दूंगा, ठीक है। टेलीग्राम चैनल भी है, उसको भी आप ज्वाइन कर लीजिएगा, उस पर भी मैं बहुत सारी चीज़ें भेजता रहता हूँ, ठीक है। जितने भी इम्पोर्टेंट पीडीएफ है और ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है, वो सब जानकारियाँ हैं एग्ज़ाम रिलेटेड, वो सब मैं आपको उस पर देता रहता हूँ, तो उससे जुड़ जाइए, वो एक अच्छा माध्यम है। आपको अगर कुछ डाउट है तो डायरेक्ट आप पूछ सकते हैं, ठीक है। आप इस पर वीडियो पर कमेंट करेंगे, यहाँ भी जवाब मिलेगा, लेकिन यहाँ हो सकता है कि देर में मिले, लेकिन उस पर आपको जल्दी मिल जाएगा जवाब, ठीक है। चलिए, किसी भी प्रकार का डाउट हो तो पूछ सकते हैं। तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। आप लोग शेयर, लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं करवा रहे हैं, ठीक है, थोड़ा बढ़ाइए यार। वीडियो देख लेते हो, लाइक करने में क्या दिक्कत है, लाइक कर दिया करो यार, ठीक है। इतनी मेहनत के साथ आप बनाया जाता है वीडियो। चलिए तो शुरू करते हैं। ये देखते हैं, ये जो वीडियो है ये, ये भारतीय_राजव्यवस्था का ये सार का वीडियो है बेसिकली, ठीक है। ये आगामी किसी भी परीक्षा में आप जहाँ भी GS पूछा जाता है, ठीक है, कोई पर्टिकुलर कोई आपका एग्ज़ाम नहीं है। यहाँ तो मैंने लिख दिया है कि भाई UPPSC I RO_ARO और जूनियर असिस्टेंट, वीपीओ, lekhpal, vdo जो भी, जो भी है, लेकिन दुनिया का कोई सा भी एग्ज़ाम हो, दुनिया के इन the sense मतलब भारत में कहीं भी जहाँ भी GS पूछा जाएगा वो आपको पॉलिटी के प्रश्न उसमें ज़रूर मिलेंगे। उन सब के लिए आपको महत्वपूर्ण है कि ये सीरीज़ देखिए आप, ठीक है। इसको आप देखिए, ये इसका छठवां वीडियो है। अगर इसके पहले वाले नहीं देखे हैं वीडियोस तो देख लीजिए, बहुत महत्वपूर्ण है और कंटिन्यूएशन में बताया है मैंने। कंटिन्यूएशन में देखेंगे चीज़ें बहुत अच्छ-, अच्छे तरीके से समझ में आएंगी। तो जाइए, पहले आप प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको मिल जाएगा, आई पे क्लिक करेंगे तो भी मिल जाएगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को, ठीक है। तो हम देखते हैं, इसके पहले हमने जो वीडियो, अ, बताया था उसमें भी बहुत सारी चीज़ें बताई थी, और हमने लास्ट जो पढ़ा था उसमें जो बेसिक, अ, कॉन्सेप्ट वाला है संविधान का, जो अवसंरचना, ये जो बेसिक, अ, मूलभूत जो ढांचा बोलते हैं जिसको, उस वाले कॉन्सेप्ट को हमने समझा था कि कहाँ से शुरुआत हुई शंकरी प्रसाद से लेकर के और मिनर्वा मिल्स, और उसके बाद भी बहुत सारे ऐसे वाद हुए जिसमें कि सुप्रीम कोर्ट ने बताया कि भाई ये चीज़ें मूल ढांचा हैं, आप इनको, अ, मतलब इनको इनके साथ छेड़छाड़ नहीं कर सकते हो। मूल ढांचे का जो कॉन्सेप्ट है, जो जिन्होंने पिछला नहीं देखा है अगर वो यहीं से शुरुआत करें तो समझ लीजिए थोड़ा सा कि मूल संविधान जो संविधान है उसके कुछ ऐसे तत्व हैं, ऐसे मूल तत्व हैं जिनके साथ ना तो जिनको हटाया जा सकता है और ना ही उनके साथ छेड़छाड़ की जा सकती है। उनको छोड़कर संसद जो है वो संविधान के किसी भी भाग में आ, मतलब उसको संशोधन करने की अनन्य शक्ति है, लेकिन मूल ढांचा नहीं प्रभावित होना चाहिए। ये कॉन्सेप्ट आया था निकल करके केशवानंद भारतीवाद जो उन्नीस सौ तिहत्तर में हुआ था, ठीक है। उसके आगे हम पढ़ते हैं, कुछ महत्वपूर्ण तथ्य देखते हैं क्या है कैसे है, ठीक है। ये चीज़ें बताई गई हैं इसमें, जैसे वाक् एवं अभिव्यक्ति की जो स्वतंत्रता है वो अनुच्छेद एक वन का में उसमें ये निहित है, ठीक है। ये समाचार पत्रों की स्वतंत्रता भी उसी में आती है और जो व्यक्तिगत जो होती है स्वतंत्रता वो भी इसी में आती है, ठीक है, ठीक। तो ये याद रखिएगा। सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम आया था 1955, उसके अंतर्गत जो है वो भारतीय समाज में जो अस्पृश्यता है उसको समाप्त कर दिया गया, ठीक है, दंडनीय अपराध घोषित किया गया। उसके अलावा भी आपको याद होगा कि अनुच्छेद जो सत्रह है भारतीय संविधान का, वो यही बात करता है कि आप किसी भी प्रकार का जो अस्पृश्यता है उसको बढ़ावा नहीं दे सकते हैं, किसी भी प्रकार का, ठीक है। सिखों को कृपाण रखने की या धारण करने की जो आपने देखा होगा, सिख लोग अपने साथ कृपाण एक छोटी सी देखिए आप इसे रखते हैं, ठीक है, उसको धारण करने का अधिकार वो उनका मूल अधिकार है, ठीक है। ये चीज़ें बताई गई हैं, ठीक, क्योंकि ये स्वतंत्रता का जो अधिकार है वो सब उसमें आता है, ठीक है, फ्रीडम ऑफ जो रिलीजन है उसके अंतर्गत आता है ये सब, ठीक, ये मूल अधिकार है ये, ठीक। अनुच्छेद बारह हम समझते हैं, अब हम शुरू करते हैं अनुच्छेद बारह से। अनुच्छेद बारह से लेकर के और पैंतीस तक मूल अधिकारों की बात की गई है। बेसिकली आपके फंडामेंटल राइट्स क्या हैं उनकी बात की गई है, फंडामेंटल राइट्स। तो अनुच्छेद बारह में क्या है समझिए कि राज्य को परिभाषित किया गया है। राज्य को मतलब क्या हुआ, तो राज्य का मतलब ये हुआ कि राज्य के अंतर्गत केंद्र सरकार, राज्य सरकार, पंचायती या अन्य जितनी भी जो संस्थाएं हैं, विधि हैं, कानून हैं, परंपराएं हैं, वो सभी उसके अंतर्गत मतलब उसके अंतर में आ जाते हैं ये सब चीज़ें, ठीक है। तो देखिए इसमें ये चीज़ें बताई गई हैं। संघीय सरकार के कार्यपालिका विधायिका, ठीक है, राज्य की कार्यपालिका विधायिका, जो मैंने अभी बताया आपको समझाने के लिए, वही चीज़ इसमें एक मतलब पॉलिटिकल वे में लिखी गई हैं, एक सही तरीके से बताई गई हैं। सभी स्थानीय अधिकरण जो है वो चाहे वो नगर पालिका हो, पंचायतें हों, जिला बोर्ड हों, अन्य सभी सांविधिक या गैर सांविधिक जो भी अधिकरण हैं उसमें जीवन जो एल आई सी वगैरह हैं ये सब आ जाती हैं, ठीक है, भाग बारह में राज्य की जो परिभाषा है उसके अंतर्गत, ठीक। क्योंकि जो अधिकार हैं, जो फंडामेंटल राइट्स जो दिए गए हैं लोगों को, वो राज्य के अगेंस्ट ही दिए गए हैं, ठीक है। तो जब राज्य नहीं पता होगा तो आप क्या करोगे फिर, इसलिए राज्य जानना ज़रूरी है कि भाई <laughs> राज्य है कौन, ठीक है, तो राज्य जानना बहुत ज़रूरी है। अनुच्छेद तेरह में क्या है बेसिकली आप देखिए, ठीक है, अनुच्छेद तेरह में क्या है तो देखिए ये इसके अंतर्गत ऐसा कोई कानून नहीं बनाया जाएगा, इसमें कहा गया है कि ऐसा कोई कानून नहीं बनाया जाएगा जो भाग तीन में प्रदत्त मौलिक अधिकार हैं, जो फंडामेंटल राइट्स हैं, उनको छीनता हो या उनको न्यून करता हो। कहने का मतलब ये हुआ कोई ऐसा नियम कानून बनाया, चाहे राज्य ने बनाया हो, पंचायत ने बनाया हो, किसी ने बनाया हो, इस तरीके के प्राधिकरण ने बनाया हो, केंद्र ने बनाया हो, तो उसमें ये ऐसा हो कि मान लो उसमें ऐसा हो कि किसी व्यक्ति या किसी समुदाय या समूह की जो जो मौलिक अधिकार हैं वो उसका हनन हो रहा है, तो क्या होगा? यदि उल्लंघनकारी कानून बनता है तो वह कानून जो है वो उल्लंघन की मात्रा तक शून्य होगा, यानी कि जितना वो, मतलब ऐसा नहीं है कोई कानून बनता है तो उसमें बहुत सारे प्रावधान होते हैं, तो जो प्रावधान आपके मूल अधिकारों को प्रभावित कर रहा होगा, उसका हनन कर रहा होगा, वो उतना कानून, या अगर पूरा ही कर रहा है तो पूरा, मतलब दोनों चीज़ें हैं। इसीलिए लिखा है कि उल्लंघन की मात्रा तक, मतलब कितना कर रहा है वो, कौन सा पार्ट कर रहा है, ठीक है, पूरा कर रहा है तो पूरा, अदरवाइज़ कोई एक पार्ट कर रहा है, कोई एक प्रावधान कर रहा है तो उसको समाप्त कर दिया जाएगा, वो नल एंड वॉइड हो जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा ये। अब हम देखें देखते हैं अनुच्छेद जो फंडामेंटल राइट्स हैं जो वो उसमें शुरुआत में सबसे पहला आता है, जो शुरुआत में जब संविधान बना था उस समय मूल अधिकार कितने थे, तो सात थे, ठीक है, कितने थे? सात। जो संपत्ति वाला जो अधिकार है वो हटा दिया गया था। कब हटाया गया था, कैसे हटाया गया था, वो सारी चीज़ें आपको इसमें मैं बताऊंगा, ठीक है। तो पहला जो अधिकार है, मूल अधिकार, वो है समानता का अधिकार। चौदह से लेकर के अट्ठारह तक आपको प्रावधान किया गया है। बहुत ध्यान से देखिएगा, ये पार्ट जो है बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत प्रश्न पूछे जाते हैं इसमें, चाहे RO_ARO हो, यू पी पी सी एस हो, एस एस सी जी डी, कोई सा भी हो, ठीक है, कोई सा भी एग्जाम हो, यूपी ट्रिपल एस सी का, सारे क्वेश्चन लगभग लगभग ये फंडामेंटल राइट से, डी पी एस पी से बहुत सारे क्वेश्चन भर भर के आते हैं, ठीक है। तो इसको बहुत ध्यान से देखिएगा। लाइक कर दीजिए यार, आप लोग लाइक नहीं करते हैं, लाइक क्या करिए। देखिए तो इसमें क्या है, ये जो समता का अधिकार है इसमें क्या कहा गया है, इसमें दो, अच्छा चलिए पहले पहले सारे देख लेते हैं। तो पहला ये हो गया समानता का। दूसरा जो 19 से 22 तक है वो स्वतंत्रता का अधिकार है, इसी में वाक एवं अभिव्यक्ति की जो स्वतंत्रता है वो सब सारे जो है वो उसी में आ जाते हैं, ठीक है। फिर शोषण के विरुद्ध अधिकार चौबीस, तेईस और चौबीस में, ठीक है। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार 25 से 28 तक। फिर ये संस्कृति और शिक्षा संबंधी उनतीस तीस, ठीक है। और बत्तीस क्या है ये, तो बत्तीस जो है वो संवैधानिक जो उपचारों का अधिकार है, यानी कि अगर आपका कोई भी ये ये जितने भी अधिकार दिए हुए हैं वो एक, दो, तीन, चार, ये पाँच, ये जो दिए गए हैं ये पाँच, इनके इनमें से कोई भी अधिकार अगर आपका हनन हो रहा है तो अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत आप सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हो, ठीक है, उसका दरवाज़ा खटखटा सकते हो। उसके पहले वैसे प्रावधान है कि अनुच्छेद 226 के अंतर्गत आपको हाई कोर्ट में जाना है, ठीक, उसके बाद आपको यहाँ न्याय नहीं मिलता है तब आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। वैसे डायरेक्ट चले जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फिर भी जो नियम कानून जैसे बनाया गया है जिस तरीके से, वो चीज़ करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो वो छः हो गया। एक सातवां भी था, वो मैंने बताया, वो पहले था, लेकिन वो आ, कौन सा संविधान संशोधन था, कैसे था, वो सब आगे बताएंगे हम, ठीक है, हटा दिया गया था वो।
ठीक, चलिए विधि के, अब देखिए अनुच्छेद चौदह में क्या कहता है। अनुच्छेद चौदह कहता है जो समता का अधिकार है, चौदह से लेकर अठारह तक के जो हैं उनमें अलग अलग टाइप के हैं। एक होता है विधि के समक्ष समता या विधियों का समान संरक्षण। इसमें क्या होता है, विधि के समक्ष समता, समता का मतलब होता है कि विधि के समक्ष यानी कोई विधि बनी हुई है तो वो सभी के लिए समान है, ठीक है, उसके सामने कोई भी हो, छोटा हो बड़ा हो, वो सबके लिए है। अब कोई बड़ा आदमी है, ठीक है, पैसे वाला रसूखदार आदमी है, अगर वो किसी का खून करता है तो उसके लिए भी वही सज़ा है, ठीक है। और कोई छोटा व्यक्ति है, वो भी अगर कोई किसी का कत्ल करता है, किसी का खून करता है तो उसके लिए भी वही सज़ा है, ठीक। तो ये मतलब हो गया कि विधि के समक्ष समता हो गई। और विधियों का समान संरक्षण का मतलब ये हो गया कि जो व्यक्ति हैं जिस तरीके से, ठीक है, यानी कि जो कुछ ऐसे वर्ग हैं, जैसे आप मान के चलिए कि जो संवैधानिक पदों पर बैठे हुए लोग हैं, उनके लिए जो है विधियों का वो उस तरीके से समान संरक्षण किया गया है उनका, ठीक है। ठीक है, समझ में आया ना कि मतलब एक ऐसा हुआ जैसे कोई विधि बनी हुई है, ठीक है, उसके अंतर्गत सभी लोग समान हैं। और दूसरा क्या है कि विधियों द्वारा अगर किसी को विशेषाधिकार दिया गया है, ठीक है, अध्यारोपित किया गया है, तो वो उस परिस्थितियों में सबके लिए वो समान होगा जिनको दिया गया है, ठीक है, उस तरीके से, ठीक। इस, इसमें ये होता है। जैसे समता के अपवाद भी होते हैं, ठीक है, सभी के लिए ये समान ही नहीं होता है, ठीक है। जैसे अब जो मान लीजिए राष्ट्रपति और राज्यपाल हो गए, इनको क्या है कि अनुच्छेद तीन सौ इकसठ के तहत ये कुछ अलग-अलग प्रावधान दिए गए हैं, इनको विशेष परिस्थितियाँ इनको प्राप्त हैं, ठीक है, ये अपवाद कह सकते हैं इनको, ठीक है। ये जब अपने पद पर रहते हैं तो इन पे जो ये किसी भी मतलब ये अपने निर्णय के प्रति, अब मान लो ये हैं राष्ट्रपति हैं या जो भी अभी राज्यपाल हैं, ठीक है, ये अपना पद अगर छोड़ भी देते हैं तो ऐसा नहीं है कि ये इनके द्वारा जो निर्णय लिए गए हैं या जो निर्णय इनके हस्ताक्षरित किए गए हैं तो उनको कोई जवाब <laughs> मतलब वो जवाबदेह नहीं होंगे न्यायालय में, ठीक है, ऐसा नहीं है, मतलब ऐसा ये अलग से इनका प्रावधान है, ये अपवाद स्वरूप है ये, ठीक। इनके अगर ये मतलब पदावधि इनकी चल रही है तो ये किसी भी न्यायालय में किसी भी प्रकार का जो इनके प्रति अगर कोई अगर चाहें कि दंडात्मक कार्यवाही शुरू की जाए, दांडिक प्रक्रिया शुरू की जाए, तो वो आप उसको नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, इनको गिरफ्तार भी मतलब नहीं कर सकते हो आप, ठीक है। तो ये इस तरीके से है इनका, ये मतलब अपवाद होते हैं, ठीक, तो याद रखिएगा। अनुच्छेद पंद्रह में क्या है भैया कि आप किसी भी तरीके से, आप याद रखिएगा किसी भी तरीके से ये आपका, आपके साथ भेदभाव नहीं किया जा सकता। जैसे ये जन्म, ठीक है, ये धर्म हो गया, मूल वंश, जात, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर। सोलह में क्या गया कि भैया लोक नियोजन में अवसर सबके लिए समान, ठीक है, कोई भी हो, ठीक। छुआछूत ये मैंने बता दिया आपको। अठारहवें में उपाधियों का अंत, जैसे होते थे ना राजा साहब, राय बहादुर, ठीक है, ये सब, ये सारी उपाधियाँ जो है वो समाप्त कर दी गई, ठीक। अब आता है आपका स्वतंत्रता का अधिकार, तो कौन-कौन सी स्वतंत्रता है वो देख लीजिए। जैसे ये अभिव्यक्ति और ये सब इसकी जो स्वतंत्रता है, कुल मिला के ये छः प्रकार की यहाँ पे आपको स्वतंत्रता प्राप्त है इसमें।
ठीक, याद रखना इसमें, इसमें अलग अलग है और पूछे भी जाते हैं, तो ये ध्यान रखना। कई बार ऐसा होता है कि इसमें पूछ लिया जाता है कि कौन-कौन से अधिकार हैं जो इसमें आते हैं। तो छः अधिकार कौन-कौन से हैं? एक तो वाक, वाक एवं अभिव्यक्ति वाला है, ठीक है, पहला जो है वो वाक एंड अभिव्यक्ति का है। दूसरा शांतिपूर्ण निरायुध सम्मेलन का अधिकार है दूसरा। तीसरा जो अधिकार है वो संगम या सहकारी समितियाँ बनाने का अधिकार, संघ बनाने का अधिकार या सहकारी समितियाँ बनाने का अधिकार। चौथा जो है वो अबाध रूप से संचरण करने का अधिकार है चौथा, ठीक है, याद बता रहा हूँ, लिख लीजिएगा, मिल जाएगा वैसे आपको, ठीक है। फिर पांचवा है कि कहीं भी घूमने का, जो आप यहाँ से वहाँ जाते हैं, मान लीजिए कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक, तो आप निर्बाध रूप से घूम सकते हैं, ठीक है। और छठवां होता है, छठवां है इसके अंतर्गत आता है कि कोई भी आप व्यापार कर सकते हैं, कहीं रोक टोक नहीं है, ठीक है, नहीं कि आप ये नहीं करेंगे, ये नहीं करेंगे। तो ये छः प्रकार के आपके अधिकार इसके अंतर्गत आते हैं। किसके अंतर्गत? उन्नीस नंबर का जो अनुच्छेद है, ठीक है। बीस में क्या है? अपराधों के लिए दोष सिद्ध के संबंध में संरक्षण, ठीक, ये बीसवां है, ठीक है। इक्कीस में प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता, इसी में अनुच्छेद इक्कीस का है जिसमें आर टी ई है, शिक्षा का अधिकार है, ठीक है। बाईसवां जो है ये अनुच्छेद कुछ दशाओं में गिरफ्तारी एवं निरोध से संरक्षण, ठीक है, वो दिया गया है, इसमें दिया गया है, ठीक है। अब देखते हैं संविधान में, अच्छा ये दे दिया है इसमें जो मैंने आपको बताया ये दिया है इसमें, ठीक है, तो ये मैंने बता ही दिया, तो इसको पढ़ने की ज़रूरत है नहीं, ठीक। ये देख लीजिएगा आप लोग, थोड़ा छोटा कर देते हैं, इसको देख लीजिएगा। ये चार छः के छः मैंने बता दिया आपको, ठीक है। चलिए अनुच्छेद इक्कीस में देखते हैं कि कौन-कौन से ये आते हैं अधिकार। देखिए अनुच्छेद इक्कीस बहुत ही वाइड, मतलब बहुत ही ब्रॉड वो जो है ये है कॉन्सेप्ट है और अधिकार है। इसके अंतर्गत समय-समय पर जो सुप्रीम कोर्ट है इसने बहुत सारे अधिकार जोड़े हैं, ठीक है। इसके ऊपर यूपी पीसीएस में एक प्रश्न भी पूछा है दो हज़ार इक्कीस में या बीस में कि अनुच्छेद इक्कीस के अंतर्गत कौन-कौन से अधिकार आते हैं, ठीक है। तो इसमें देखिए, इसमें बहुत सारे जो वाद हैं उनके थ्रू अलग-अलग अधिकार जोड़े गए हैं। जैसे पुट्टास्वामी वाद में जोड़ा गया निजता का, ठीक है, और भूल जाने का अधिकार, ठीक है। मेनका गांधी वाद हुआ था, उसमें विदेश जाने का अधिकार हो गया, ठीक है। इस तरीके से कई सारे ये हुए हैं, ये दिया हुआ है कुछ कुछ भी, जैसे एन के गोपालन बनाम मद्रास वाद, मेनका गांधी बनाम ये, ठीक है, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता एवं उचित एवं न्यायपूर्ण मामले के आधार पर ये रोक संभव है, ठीक, ये हो गया, ठीक है। ये गोविंद, गोविंद बनाम मध्य प्रदेश राज्य उन्नीस सौ पचहत्तर, मलक सिंह बनाम पंजाब एवं हरियाणा राज्य, इसमें उन्नीस सौ अस्सी में ये चीज़ दिया गया था कि भारत के राज्य क्षेत्र में सर्वत्र अबाध संचरण का अधिकार ये दिया गया इक्कीस में, ठीक। तो ये सारे इसके अलग-अलग जो वाद हुए हैं उनके अंतर्गत सुप्रीम कोर्ट ने बताया कि भैया ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ठीक है, ये भी याद रखना। इसमें ये सारे अधिकार आते हैं, प्रतिष्ठा का अधिकार आता है, पैरा पैर में डंडा बेड़ी डालने के विरुद्ध अधिकार, ठीक है, कार्यस्थल पर महिलाओं के लैंगिक उत्पीड़न के विरुद्ध अधिकार, अभिरक्षा में हिंसा के विरुद्ध अधिकार, फांसी की में विलंब, देखिए अगर विलंब होता है फांसी वगैरह में उसके अगेंस्ट भी आप रिट फाइल कर सकते हैं, ठीक है। एकांतवास कारा, एकांत कारावास के विरुद्ध अधिकार, शीघ्र विचारण का अधिकार भी कर सकते हैं आप। तो ये सारी चीज़ें हैं, ठीक, ये याद रखना। जैसे इसमें ये भी है, एक जीवन साथी चुनने का अधिकार भी दिया है और विदेश भ्रमण का अधिकार दिया हुआ है, ठीक है। अनुच्छेद इक्कीस के तहत गरिमापूर्ण जीवन जीने के अधिकार में गरिमापूर्ण ढंग से मृत्यु का अधिकार भी मतलब शामिल है, ठीक, ये याद रखना। इनके ये जो कॉमन कॉज, कॉमन कॉज करके एक एनजीओ है, उसकी याचिका पर ये दिया गया था, ठीक, तो ये याद रखना। भाग चार के अनुच्छेद पैंतालीस से संबंधित, अच्छा ये अभी हम कहाँ आ गए भैया, तो ये अन्य अधिकार देख लीजिए, जैसे उसी का है बता रहे हैं ये कि अन्य अधिकार और कौन-कौन से हैं। तो एक जीवन रक्षा का अधिकार है, स्वास्थ्य का अधिकार है, चिकित्सीय अधिकार है, महिलाओं को गरिमापूर्ण जीवन जीने का अधिकार है, निजता का अधिकार मैंने बता दिया पुट्टा स्वामी वाद दो हज़ार सत्रह वाला, ठीक है, तो ये याद रखना। स्वच्छ पर्यावरण वाला याद रखना, ठीक, तो ये सारे हैं। और भी हैं, जैसे ये भाग चार के अनुच्छेद पैंतालीस से संबंधित कौन है, कौन से अधिकार हैं, तो छः वर्ष से कम आयु के सभी बच्चों द्वारा, बच्चों को राज्य द्वारा आरंभिक शिशुत्व देखरेख और शिक्षा संबंधी उपबंध, ठीक है, इसके तहत ये छियासीवां संविधान संशोधन किया गया और दो हज़ार दो में इसको पारित कर दिया गया, ठीक है, याद रखना। उन्नीस सौ ये अनुच्छेद इक्कीस का के अंतर्गत जोड़ दिया गया ये। तो इसमें क्या जोड़ा गया कि छः से चौदह वर्ष तक, छः से चौदह वर्ष तक की आयु के समस्त बच्चों को निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराया जाएगा। तो ये कौन कराएगा? राज्य कराएगा, ठीक, याद रखना। अनुच्छेद इक्यावन का टा, इसमें क्या बोला गया कि माता पिता या संरक्षक का कर्तव्य है कि चौदह, छः से चौदह वर्ष तक की आयु में अपने बालक या प्रतिबंध, बालक या प्रतिपाल्य के, के लिए शिक्षा का अवसर प्रदान करें, ठीक। तो वो तो अब अधिकार बना ही दिया है उसको, शिक्षा का अधिकार, ठीक है। ये और भी इसमें दिया हुआ है, समान विधिक, विधिक सहायता का अधिकार, राज्य के बाहर जाने का अधिकार, आश्रय का अधिकार, विदेश का अधिकार, ये सारे अधिकार इसी के अंतर्गत आते हैं जो अनुच्छेद इक्कीस है, ठीक। संपत्ति का अधिकार जो मैंने अभी बताया, मैंने बोला था ना अभी आगे आएगा। इसमें देखिए कैसे क्या रहा इसका। तो पहले पूर्व स्थिति क्या थी, ये मूल अधिकार था, मैंने बताया कि आपको मूल अधिकार था ये अनुच्छेद वन, उन्नीस वन चा के अंतर्गत आता था, ठीक है, और उन्नीस ये अनुच्छेद इकतीस। अब वर्तमान स्थिति क्या है, ये विधिक अधिकार बना दिया गया। तो याद रखिएगा भैया कि अब मूल अधिकार ना होकर क्या है, ये विधिक अधिकार है, पूछता भी है और पूछा भी गया है शायद। वर्तमान में ये कहाँ पे है, तो अनुच्छेद एक तीन सौ का में ये उल्लिखित है। कब बदला गया, कैसे बदला गया, तो देखिए ये चौवालीसवां संविधान संशोधन हुआ था उन्नीस सौ अठहत्तर में। उस समय जो है ये मूल, ये जो संपत्ति वाला मूल अधिकार था इसको उठा, उठा करके विधिक अधिकार बना दिया और तीन सौ का में इसको जाके चिपका दिया, ठीक है, अनुच्छेद तीन सौ का में, ठीक। तो ये पूछता भी है कि कहाँ पे है, तो अनुच्छेद तीन सौ का में, याद रखना, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। अब देखते हैं कि क्या सारे अधिकार सभी को प्राप्त हैं, सभी नागरिकों को प्राप्त हैं या गैर नागरिकों को भी प्राप्त हैं ये अधिकार? तो ऐसा नहीं है। कुछ अधिकार ऐसे हैं जो सिर्फ और सिर्फ नागरिकों को मिलते हैं और कुछ अधिकार ऐसे हैं जो सभी को प्राप्त हैं। तो देखिए उनमें से कौन-कौन से हैं, इसमें दिया है भारतीय नागरिकों के साथ विदेशियों को भी प्राप्त प्रमुख मूल अधिकार कौन-कौन से हैं। तो देख लीजिए इसमें कौन-कौन से हैं, ठीक है। ये बत्तीस, चौदह, इक्कीस, छब्बीस, पच्चीस, ये सब यानी कि जो नागरिकों को सिर्फ मिले हुए हैं वो हम देख लेते हैं, बाकी उसके अलावा जो हैं वो सब गैर वालों को भी प्राप्त हैं, ठीक है। तो पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस, तीस, ये जो तीन और दो पाँच, पाँच ये मूल अधिकार हैं इन, इन जो अनुच्छेदों में जो वर्णित हैं, ये सिर्फ और सिर्फ सिटीजन को मिलते हैं। यानी कि अगर आप देश के, भारत देश के नागरिक हैं तभी इनको आप प्राप्त कर सकते हैं, अदरवाइज़ इनके लिए अगर आप गैर नागरिक हैं तो इनके लिए आप कहीं भी दरवाज़ा नहीं खटखटा सकते, ठीक। इसके अलावा जो हैं वो नागरिक और गैर नागरिक दोनों को प्राप्त है, ठीक है, याद रखिएगा। यानी कि विदेश से भी अगर कोई व्यक्ति आता है यहाँ पे घूमने तो उसको जीवन जीने का अधिकार है, ठीक है, उसको भी शोषण के विरुद्ध अधिकार है, ठीक है, उसको भी अपने धर्म को पालन करने का अधिकार है, ठीक। तो ये सारी चीज़ें उसको भी मिलेंगी और नागरिक को तो सारे ही अधिकार मिलते हैं, ठीक है। धार्मिक स्वतंत्रता वाला हम लोग अधिकार देख लेते हैं तो 25 से लेकर 28 तक है। 25 में क्या कहता है कि भाई अंतःकरण और धर्म के अबाध रूप से मानने के लिए। फिर 26 में है कि आप धार्मिक, धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता आए, आपको प्रबंधन कर सकते हैं आप। 27 में है कि किसी विशिष्ट धर्म की अभिवृद्धि के लिए करों के संदाय के बारे में स्वतंत्रता दी गई है, ठीक। कुछ शिक्षण, शिक्षा संस्थानों में धार्मिक शिक्षा या धार्मिक उपासना में उपस्थित होने के बारे में स्वतंत्रता है, यानी कि कहीं आप मान लीजिए पढ़ते हैं और वहाँ पे ऐसी कोई ऐसी चीज़ चल रही है जो धार्मिक चीज़ है, तो आप उसमें आपको जो स्कूल मैनेजमेंट है या यूनिवर्सिटी मैनेजमेंट है, कॉलेज मैनेजमेंट है, वो आपको बाध्य नहीं कर सकता है कि आप नहीं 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 आपको इसमें सम्मिलित ही होना पड़ेगा, ठीक है। तो याद रखिएगा ये, ठीक। संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार देख लेते हैं, ये अल्पसंख्यकों से संबंधित अधिकार हैं ये बेसिकली, याद रखिएगा, ठीक है। उनतीस में है कि अल्पसंख्यकों के वर्गों का हितों का संरक्षण, और तीस में है कि वो अपने लिए शिक्षण संस्थाएं खोल सकते हैं, उनका मतलब प्रशासन कर सकते हैं, ठीक, ये याद रखना। आपातकाल अगर घोषित होता है, आपातकाल एक होता है बाह्य आपातकाल और एक होता है जो आंतरिक अशांति के आधार पर, ठीक है, दो प्रकार के होते हैं। तो ये भी याद रखिएगा कितने प्रकार के, तो दो प्रकार के। एक आपातकाल होता है जो विधिक वाला होता है ये, जैसे जिसको कि राष्ट्रपति वो कहते हैं ना, राष्ट्रपति शासन, ठीक है, जो संवैधानिक आपातकाल जिस, जिसको बोलते हैं, ठीक है। किसी राज्य में यदि संवैधानिक संकट उत्पन्न हो जाए तो उस स्थिति में राज्यपाल जो है वो वहाँ की स्थिति के अनुसार राष्ट्रपति को कह सकता है, मतलब कह सकता है इन द सेंस, कहता नहीं है, उनको सिफारिश कर सकता है कि आप यहाँ पे राष्ट्रपति शासन लगा दीजिए, ठीक है। तो ये होता है मूल अधिकारों के निलंबन के बारे में, यानी कि अगर आपातकाल लगता है तो भैया फिर मूल अधिकार क्या बने रहेंगे? तो देखिए दो चीज़ याद रखिएगा। पहली चीज़ अनुच्छेद 20 और 21, ये दो आर्टिकल ऐसे हैं जो कि किसी भी स्थिति में निलंबित नहीं होंगे, याद रखिएगा, किसी भी स्थिति में निलंबित नहीं होंगे, ठीक है। अब देखिए कुछ चीज़ें ऐसी हैं, अब इसमें देखिए कुछ दिया हुआ है कि किस संविधान के अनुच्छेद से कौन सा मूल अधिकार निलंबित हो जाएगा। देखिए तो अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन के अनुसार 19 वाला स्वतः निलंबित हो जाता है, यानी कि अगर आर्टिकल 358 के तहत आपातकाल लगाया गया है तो जो 19 वाला आर्टिकल है वो स्वतः ही अपने आप वो रद्द हो जाएगा, मतलब निलंबित हो जाएगा। और 19 में कौन-कौन से अधिकार हैं, छः अधिकार मैंने बताया था, वो वाक एवं वृत्ति, संघ बनाना, विचरण करना, व्यापार वृत्ति, ये सब, ठीक है, वो सारे अधिकार निलंबित हो जाएंगे। अगर अनुच्छेद उन थ्री तीन सौ उनसठ के अनुसार है तो 20 और 21 को छोड़कर अन्य मूल अधिकार सभी निलंबित हो जाएंगे। तो तीन सौ अट्ठावन के तहत तो सिर्फ 19 वाला निलंबित होगा, लेकिन तीन सौ उनसठ में सारे ही हो जाएंगे, ठीक। तो याद रखना। चौवालीसवां संविधान संशोधन जो हुआ था उन्नीस सौ अठहत्तर में, उसमें यही चीज़ अमेंड की गई थी। पहले क्या था, जब उन्नीस सौ पचहत्तर में आपातकाल लगा था, इंदिरा गांधी सरकार जब उस समय प्रधानमंत्री थी, तो जब उनके समय पे ये आपातकाल लगा था तो उस समय ये सारे अधिकार ये मतलब निलंबित हो गए थे, किसी भी प्रकार का कोई अधिकार नहीं था, ठीक। तो ये याद रखना, ठीक है। तो ये 20 और 21 जो नहीं निलंबित होंगे वो अठहत्तर, उन्नीस सौ अठहत्तर में चौवालीसवें संविधान संशोधन के तहत ये किया गया था। संवैधानिक उपचारों का अधिकार क्या है भाई, वो जान लेते हैं थोड़ा सा। मैंने वैसे बताया था अभी आपको, इसको संविधान की आत्मा, doctor B R B R Ambedkar ने इसको संविधान की आत्मा कहा है, तो याद रखिएगा ये कथन पूछा जाता है। भाग तीन में दिए जो मौलिक अधिकार हैं उनको संरक्षण प्रदान करता है ये अनुच्छेद, ठीक। इसी के जरिए अगर आपका मौलिक अधिकार हनन हो रहा है मौलिक अधिकारों का, तो आप जाइए, दरवाज़ा खटखटाइए न्यायालय का, ठीक है। किसी व्यक्ति के मूल अधिकारों का उल्लंघन वो सीधे न्यायालय जा सकता है, सर्वोच्च न्यायालय, ठीक है। अब देखिए सर्वोच्च न्यायालय अगर वो जाता है तो क्या करता है सर्वोच्च न्यायालय, क्या करेगा वहाँ पे, वो क्या करेगा कि पांच प्रकार की रिट जारी करता है, ठीक है, अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत। और वही सेम रिट दो सौ छब्बीस अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के तहत हाई कोर्ट भी जारी करता है। तो कौन-कौन से, एक तो परमादेश, अधिकार परीक्षा, बंदी प्रत्यक्षीकरण, निषेधाज्ञा और उत्प्रेषण। तो ये पांच प्रकार के जो रिट हैं उनको जारी करता है। भाई सबसे पहले बोलेगा बंदी प्रत्यक्षीकरण, यानी कि बोलेगा भाई बंदी को हमारे सामने पेश किया जाए सशरीर, ठीक है, इस तरीके से परमादेश देगा। किस का वो पूछेगा अथॉरिटी से, प्राधिकरण से, या जो व्यक्ति किसी पद पर बैठा है पूछेगा उससे कि हाँ भाई क्या है बताइए, ये मैं अधिकार देता हूँ, ये मैं आपको कहता हूँ, परमादेश देता हूँ। अधिकार परीक्षा क्या है कि कोई व्यक्ति अनधिकृत रूप से सरकारी पद पर बैठ गया है तो वो उससे पूछ सकता है कि बताइए आप क्या है रीज़न इसके पीछे, क्यों किया आपने और क्या प्रूफ है, क्या चीज़ है आपके पास, ठीक है, वो सब मांग सकता है। उत्प्रेषण और ये जो निषेध निषेध हैं, ये दोनों बेसिकली जो लोअर कोर्ट होती है ना, अधीनस्थ न्यायालय, ठीक है, अधीनस्थ न्यायालय, उनके लिए होता है ये, ठीक, तो ये याद रखिएगा, उनके लिए है ये, ठीक है। चलिए याद रखते हैं, ठीक है। देखिए अभी कितना है भाई, अभी इसमें ठीक है छियालीस पेज है ना, ये देख लेते हैं थोड़ा सा, उसके बाद इसको ख़त्म करते हैं, ठीक है, यहाँ तक देख लेते हैं। चलिए ठीक है, हमने देखा महत्वपूर्ण फैक्ट देख लेते हैं, बयालीस यहीं तक रखते हैं। बंधुआ मजदूरी उन्मूलन अधिनियम आया था उन्नीस सौ छिहत्तर में, याद रखिएगा, संसद द्वारा पारित। संविधान की मूल संरचना, बुनियादी जो बुनियादी ढांचा मैंने बताया था, उसका प्रतिपादन उच्चतम न्यायालय द्वारा केशवानंद भारती वाद में किया गया। तो ये मैंने बता ही दिया था अभी आपको, ठीक। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप ये बहुत सारी जानकारी मैंने आपको बताई है, तो अच्छी लगी होगी। प्लीज़ इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।